Google 2FA Smart Pass में Two-Factor Authentication का Main Method यह एक स्विधजनक Authentication Method है जो अंतराष्टे सुरक्षामानकों का आनुपारन करती है Connected Google 2FA हमारे प्रोडक्टों में Payout के लिए एक जरूरी सर्थ है इस ट्यूटोरियल में हम यह पता लगाएंगे कि Google 2FA को Two-Factor Authentication Method के रूप में कैसे चालू किया जाए तो Smart Pass पर जाएं और Security सेक्षन में जाएं अपने स्मार्टफोन पर Google Authenticator डाउनलोड करें Authentication शुरू करने के लिए आपको इंस्टॉल किये गए मॉबाइल एप्लिकेशन का उप्योग करके स्क्रीन के दाई और QR कोड को स्कैन करना होगा ऐसा करने के लिए एप्लिकेशन पर जाएं पहली स्क्रीन पर Get Started बटन पर क्लिक करें इसके बाद खुलने वाली विंडो में स्कैन एक QR कोड तुने Activision पेज पर QR कोड को स्कैन करें और Continue बटन पर क्लिक करें उसके बाद आपके स्मार्ट फोन पर Google Authenticator एप्लिकेशन में One Time Password वाली एक लाइन पेश होगी जो लगातार अपडेट होती रहती है कोड एक्सन टाइमर को पाई चार्ट के रूप में कोड के दाई और दिखाया जाता है 2FA पुष्टिकरण पेज पर One Time Password दर्ज करें तैयार हैं आपने Google 2FA चालू कर लिया है किरपया ध्यान दे कि Activision पेज पर केवल आपके पास QR कोड तक पहुँच है किरपया इसे किसी को ने दिखाएं या भेजें यदि आपको Google के जरिये Two Factor Authentication को निस्करिय करने की जरुरत है उधारण के लिए अपना स्मार्टफोन बदलते समय तो किरपया हमारी सपोर्टीम से संपर्क करें हम सुझाव देंगे कि आप Google Two Factor Activation को ने डाले क्योंकि अल्टिमा प्रोड़क्टों के साथ काम करते समय आपकी सुरक्षा तिधे इस पर निर्भड करती है